हरे कृष्णा दोस्तों, मैं दीपांशु स्वागत करता हूं आपका CGPSC VYAPAM में एक बहुत ही शानदार और पॉजिटिव न्यूज के साथ। जी हां दोस्तों, लगभग 7000 से अधिक पदों पर तत्काल भर्ती क्या है, इस पर पूरा विस्तार पूर्वक बातचीत करेंगे। इसके अतिरिक्त VYAPAM से दो सौ इकसठ पदों पर जो वित्त विभाग से अनुमति मिली थी उसको पूरा डिटेल मैंने आपको कल के शाम के वीडियो में बता दिया था। इसके अतिरिक्त देखिएगा, बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है कि VYAPAM से जो भर्तियां हैं वो कब तक आ सकती है, कब तक इसकी भर्ती परीक्षा हो सकती है, अभ्यर्थी किस प्रकार की तैयारी और किस भर्ती की तैयारी कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसी मुद्दे पर बातचीत करेंगे। इसके अतिरिक्त बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण 200 से अधिक पदों पर, लगभग दो पदों पर शिक्षकों की भर्ती की स्वीकृति मिल चुकी है। ये क्या है पूरा मामला विस्तार पूर्वक बातचीत करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और बात सबसे पहले शिक्षक भर्ती की करेंगे। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि तैंतीस हजार शिक्षक भर्ती की मांग को लेकर तूता में जो है वो आंदोलन कर रहे हैं युवा बेरोजगार, और इसी कड़ी में जो कोरबा जिले में एक मानदेय शिक्षक के विषय, मतलब मानदेय शिक्षक मतलब एक प्रकार का दिहाड़ी शिक्षक कहा जाए तो इसमें दो मानदेय शिक्षकों की रखने की स्वीकृति प्राप्त की गई है। ये एक बहुत बड़ी अपडेट है। यहाँ पे बताया गया इसके लिए शैक्षणिक अर्हता जो है सबसे पहले मूल निवासी होना चाहिए, कहाँ का, कोरबा जिले का मूल निवासी होना चाहिए। शैक्षणिक योग्यता प्राथमिक शाला हेतु अभ्यर्थियों को बारहवीं उत्तीर्ण प्लस डीएड या डीएलएड होना चाहिए। और उसके अलावा जो अगर वांछित योग्यता उपलब्ध नहीं होने पर व्यावसायिक योग्यता में शिथिलीकरण करने हेतु जिला शिक्षा अधिकारी से अनुमोदन उपरांत चयन किया जा सकता है। मतलब अगर कैंडिडेट नहीं मिलते वहां तो उसके योग्यता को शिथिल किया जा सकता है, ये बताया गया है जिला शिक्षा अधिकारी जो डीईओ होते हैं उनके अनुसार। तो ये उनके लिए योग्यता है। आयु सीमा मिनिमम 21 वर्ष, मैक्सिमम 45 वर्ष है। नियुक्ति की व्यवस्था जो है यह व्यवस्था शैक्षणिक सत्र 2024-25 की समाप्ति मतलब 30 अप्रैल 2025 अथवा नियमित शिक्षक की पदस्थापना होने पर स्वतः ही सेवा समाप्त हो जाएगी। मतलब साफ है, या तो ये एक साल 2025 अप्रैल 2025 तक रहेगा या फिर जो नया शिक्षक अगर आ जाता है तो फिर वो समाप्त हो जाएगा। और देखिए यहाँ पे सबसे महत्वपूर्ण, प्राथमिक शाला के मानदेय शिक्षक की एक मुफ्त दस हजार रुपए मासिक शाला प्रबंधन समिति के अनुमोदन उपरांत डीएमए फंड से प्राप्त आवंटन के आधार पर भुगतान किया जाएगा। एक नवंबर 2024 से कार्य लिया जाए। स्पष्ट निर्देश दिया गया है कि भैया एक नवंबर 2024 से कार्य लिया जाए, उनको हर महीने दस हजार रुपए दिया जाएगा। मतलब साफ है कि इनसे काम चलाकर कहीं ना कहीं सरकार अपना पैसा बचा रही है, क्योंकि अगर रेगुलर शिक्षकों की भर्ती करेंगे तो जाहिर सी बात है कि रेगुलर शिक्षक भर्ती करने में एक शिक्षकों को कम से कम पच्चीस हजार रुपए मिनिमम देना ही पड़ेगा। और ऐसे दो शिक्षक रख सकते हैं दस दस हज़ार में। तो ये जो है कहीं ना कहीं गवर्नमेंट की पॉलिसी ये नज़र आ रही है वर्तमान में इस भर्ती को देखकर कि गवर्नमेंट अभी फ़िलहाल शिक्षक भर्ती लेने के मूड में तो लग नहीं रही है, क्योंकि इस प्रकार का जब भर्ती विज्ञापन निकला है तो ज़ाहिर सी ज़ाहिर सी बात है युवा जो है वो बेरोजगार युवा तो आवेदन करेंगे ही करेंगे, क्योंकि उनको चाहिए नौकरी और उनको बनना है शिक्षक। तो वो जो है जो कोरबा ज़िले के हैं उनको जो है कहीं ना कहीं फ़ायदा तो हो सकता है जिनके पास डीएड बीएड नहीं है, और अगर उनको वहाँ पे कैंडिडेट नहीं मिलते तो अगर डीएड बीएड नहीं है तो भी वहाँ पे चयन होने की संभावना है। लेकिन तब के केस में जब कैंडिडेट नहीं मिलेंगे, अगर कैंडिडेट मिलेंगे तो उन्हीं को ही प्राथमिकता दी जाएगी। तो यहाँ पे बहुत ही एक प्रकार का जो तैंतीस हज़ार शिक्षक भर्ती के इंतज़ार कर रहे हैं उनको एक बहुत बड़ा झटका माना जा सकता है, क्योंकि वर्तमान में अगर हम सच सच बात की बात करें, क्योंकि देखिए सीधी और साफ़ बात है, वर्तमान में सरकार को सबसे बड़ा काम धान खरीदी करना है, सीधी और साफ़ बात। और धान खरीदी करने के लिए आप भी जानते हैं कि वर्तमान में सरकार जो अभी न्यूज़पेपर में आया था पिछले कुछ दिनों पहले, करीबन करीबन करोड़ों में जो है वो कर्जा लेने वाली है। इसके अतिरिक्त महतारी वंदन योजना, ये दो चीजें जो है वो कहीं ना कहीं तैंतीस हज़ार शिक्षक भर्ती के लिए अवरुद्ध उत्पन्न कर सकती है, क्योंकि जो है धान का कहीं ना कहीं जो किसान है वो भी ये बोल रहे हैं कि जब केंद्र सरकार ने एमएसपी बढ़ाया है तो राज्य सरकार भी जो बढ़ी हुई एमएसपी है उसमें जो है वो बोनस दे, मतलब लगभग बत्तीस सौ कुछ रुपए की मांग जो है वो किसानों के द्वारा की जा रही है। तो ये एक प्रकार का किसान, दूसरा आपका महतारी वंदन योजना, तो इस प्रकार इसी वजह से कहीं ना कहीं दस दस हजार में शिक्षकों को रखकर एक प्रकार से शिक्षकों की कमी को भी दूर किया जा रहा है, तो दूसरी तरफ़ युवाओं को रोज़गार भी दिया जा रहा है। अब इन सब के बीच आप लोगों की क्या राय है नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो जिन लोग इसमें फॉर्म भरना चाहते हैं भाई फॉर्म भर लीजिएगा, क्योंकि देखिएगा इसमें एक नवंबर से कार्य प्रारंभ हो रहा है और इसका पूरा और विस्तृत जो जब विज्ञापन आएगा, भर्ती विज्ञापन, तो मैं आपको बता दूँगा। लेकिन चलो कम से कम दो मानदेय शिक्षकों की भर्ती तो हो रही है, ठीक है। इसके अतिरिक्त देखिएगा बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण व्यापम में बहुत सारे अभ्यर्थी इंतजार कर रहे हैं कि सर कब आएगा आखिर नोटिफिकेशन। तो देखिए मैं फिर से कह रहा हूँ, ये जो सप्ताह है अत्यंत महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे आप देखेंगे कल ही जो है लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी मंत्री जो अरुण साव जी है अनुमोदन किया है, सीधी और साफ़ बात कि भैया हमारे विभाग में भर्ती तो पहले निकालो। तो व्यापम जो है अब इसके लिए जल्द से जल्द भर्ती विज्ञापन जारी करेगा, एक बात। दूसरी बात, मत्स्य निरीक्षक खंड अन्वेषक भर्ती परीक्षा, इसका भी जो नोटिफिकेशन है व्यापम अभी भी जो है जारी नहीं किया है। जो मत्स्य निरीक्षक है उसका जो है पोस्टपोन हो चुका था, स्थगित हो चुका था, अब उसका नया डेट जारी होगा। इसके अतिरिक्त जो खंड अन्वेषक भर्ती है और एएसओ है उसका भी जो है फिर से जो डेट है वो जारी करेगा, जो कि करीबन तीन चार महीना पहले जो है वो भर्ती विज्ञापन जारी किया गया था, चुनाव के पहले जो है उसका भर्ती विज्ञापन जारी किया गया था, लेकिन अभी तक उस पर चीजें जाहिर नहीं की गई है या निकाली नहीं गई है। दूसरी महत्वपूर्ण बात, जो 20 अक्टूबर को एग्जाम है उसका भी अभी तक जो है प्रवेश पत्र नहीं आया है, जिससे कि अभ्यर्थियों को ये लग रहा है कि भैया ये भर्ती होगी कि नहीं होगी 20 अक्टूबर वाली। तो व्यापम को इस पर जल्द से जल्द नोटिफिकेशन जारी करना चाहिए। इसके अतिरिक्त देखिएगा बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण प्रयोगशाला परिचारक, बहुत सारे अभ्यर्थी बोल रहे हैं सर प्रयोगशाला परिचारक की भर्ती कब तक होगी। दूसरा सवाल पूछ रहे सर आबकारी आरक्षक और एडीओ भर्ती कब तक आएगी। तो देखिए व्यापम के पास वर्तमान में अभी सबसे बड़ा एक टारगेट है, वो है 400 से अधिक पद जो प्रयोगशाला परिचारक है उसको किसी भी तरीके से कंप्लीट करना, क्योंकि आप लोगों ने देखा था कि अभी हाल ही में जो हॉस्टल वार्डन की भर्ती परीक्षा हुई है उसके लिए कहीं ना कहीं जब हॉस्टल वार्डन भर्ती परीक्षा हुई थी तो उसमें लगभग 6 लाख लोग भरे थे पेपर, पेपर देने आए भले 50%, लेकिन कहीं ना कहीं भरे उतने लोग थे। अब वैसे ही प्रयोगशाला परिचारक में लगभग 7 लाख लोग फॉर्म भरे हैं। तो व्यापम का सबसे बड़ा जो मेन फोकस है वो प्रयोगशाला परिचारक है। इसके बाद निश्चित तौर पर चाहे वो आबकारी आरक्षक हो, चाहे नई पुलिस भर्ती हो या आपका जो एडीओ भर्ती हो, ये आपको क्रमवार जो है वो देखने को मिलेंगे। लेकिन जो संभावना नजर आ रही है, जो एक प्रकार से मीडिया में खबरें आई हैं, वो यही है कि भैया दिसंबर नवंबर में आप लोगों की एग्जाम होंगे ही होंगे। क्योंकि देखिए दिसंबर और नवंबर में कहीं ना कहीं जो चुनाव के भी आप लोगों ने देखा था कि नगरीय निकाय चुनाव और पंचायत चुनाव लगभग एक एक जैसे हो रहे, क्योंकि कल जो है आप सभी जानते हैं कैबिनेट की मीटिंग है, तो उस कैबिनेट मीटिंग में कहीं ना कहीं इस प्रारूप पर मुहर लग सकती है। तो इस पूरे मामले में कहीं ना कहीं ये कहना कि भैया व्यापम में जो नोटिफिकेशन है, अब जो शुरुआत है वो आज 15 अक्टूबर है, तो आप देखेंगे कि 15 अक्टूबर से जो है वो शुरुआत होना प्रारंभ हो जाएगी। और क्या आप लोगों ने कल ही देखा कि CGPSC का जो एग्जाम कैलेंडर है या CGPSC का जो इंटरव्यू का है शेड्यूल वो स्थगित हुआ है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अच्छी बात यह है कि देखिए अड़सठ अड़सठ भर्ती परीक्षाओं का कैलेंडर जो है राजस्थान सरकार ने जारी किया है, जो राजस्थान लोक सेवा आयोग है उन्होंने जारी किया अड़सठ भर्ती परीक्षाओं का, और ये कैलेंडर 2024, 2025, 2026 का है। कहीं ना कहीं छत्तीसगढ़ राज्य लोक सेवा आयोग को उससे जो है सीखना चाहिए और कभी करीबन इतना ही जो है भर्ती विज्ञापन जो भर्ती शेड्यूल है वो जल्द से जल्द जो है वो जारी करना चाहिए, जल्द से जल्द। तो फिलहाल यही सब बताना था। इसके अतिरिक्त अब हम बात करते हैं सात हजार पदों पर तत्काल भर्ती के संबंध में। सबसे महत्वपूर्ण जॉब फेयर है, जिनको युवा, जिन युवाओं को नौकरी की अत्यंत आवश्यकता है वो जो है रायपुर में जो है जा सकते हैं। और मैं आपको अलग-अलग टाइम टेबल भी बता देता हूं।
17 से 25 अक्टूबर तक सभी ब्लॉकों में सिक्योरिटी गार्ड का जो है निकलेगा। 17 अक्टूबर को कॉलेज है जोरा रायपुर में, वहां पे हेल्थ सेक्टर से संबंधित जॉब फेयर होगा। 18 व 21 तारीख को लाइवलीहुड कॉलेज जोरा रायपुर में ही, ये इसी जगह में होगा, याद रखिएगा। बैंकिंग, फाइनेंस या मार्केटिंग में होगा। 23 अक्टूबर को कंज्यूमर मार्ट, शिक्षा, होटल एवं रेस्टोरेंट के लिए जॉब फेयर लगेगा और 25 तारीख को उद्योग विभाग के लिए जो है वो जॉब फेयर लगेगा। तो लगभग इसमें पांच से सात हजार पद है इसमें बताया गया है। जैसे कि अगर आप जाएंगे सत्रह तारीख को, सत्रह अक्टूबर को सुबह ग्यारह बजे से शाम चार बजे तक के है। सत्रह तारीख को अगर आप जाते हैं तो 440 पद इसमें है, जहां पे हेल्थ वर्कर का है, जो जिन्होंने एमएससी किया है, बीएससी किया है, जीएनएम में किया है, एमएससी किया है, बीएससी नर्सिंग किया है, तो वो लोग इसमें वहां जाइएगा और वहां पे अपना जो पद है, नर्सिंग स्टाफ का पद है, नर्सिंग सुपरिटेंडेंट, पैरामेडिकल, विभिन्न टेक्नीशियन, ड्रेसर एवं अन्य पद है, ठीक है। तो ये है रोजगार मेला है। आप सत्रह तारीख को जाएंगे तो ये ये पद की जो योग्यधारी युवक है वो जा सकते हैं। तो आप सत्रह से पच्चीस तारीख तक लाइवलीहुड कॉलेज जोरा रायपुर में जाकर ग्यारह से तीन बजे तक है। इसमें कॉन्टेक्ट नंबर भी दिया है। छत्तीसगढ़ रायपुर प्रशासन के द्वारा ये वैकेंसियां जो है वो कहीं ना कहीं जॉब फेयर का जो है वो आयोजन करवाया जा रहा है, ठीक है। तो जिनको जॉब की आवश्यकता है वो जल्द से जल्द इसमें जाइएगा और अपने बेहतर भविष्य का जो है एक शुरुआत प्रारंभ करिएगा, ठीक है। फिलहाल वीडियो यहीं तक, आशा करता हूं चीजें समझ आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर, लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने का आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। आप सब।